जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। टोटके टोटके कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि लोग हमारे देश में बिल्कुल भी करने से कतराते नहीं। हमारे देश में इतने जम के टोटके किए जाते हैं कि कुछ ऐसी जगहों पर भी हो जाते हैं कि आपको लगेगा कि यार ये संभव था क्या। मतलब जब कोई क्रिकेट मैच चल रहा होता है और हमारी टीम अच्छा खेल रही होती है तो आप जगह से हिलना भी नहीं चाहते, क्योंकि आपको लगता है कि आप वहाँ जम के बैठे हुए इसलिए भारत का विकेट नहीं गिर रहे या भारत रन बना रहा है। ऐसा कई सारे केसेस में देखने के लिए मिलता है। अब यहाँ पर जब Pathaan का टीजर रिलीज हुआ है तो इसके आगे पीछे भी कुछ इसी तरह के टोटके चल रहे हैं। टोटकों के साथ साथ लोग एक स्पेकुलेशन जो होता है ना उसकी बातें कर रहे हैं। दरअसल टीजर रिलीज हुआ है, उसको मिक्स्ड प्रतिक्रियाएं मिल रही हैं, पॉजिटिव वे में कुछ ज़्यादा ही मिल रही हैं, लेकिन इसका कंपैरिजन अब शाहरुख की पिछली फिल्म जीरो से भी होने लगा है। और कैसे हो रहा है जान लें ज़रा इस वीडियो में। किंग खान के रूप में हिंदी सिनेमा में मशहूर रहे अभिनेता Shahrukh Khan की नए साल के पहले महीने में फिल्म Pathaan से होने जा रही वापसी अपने रिलीज से पहले ही हिंदी सिनेमा के लिए कुछ एक नया सबक सिखाने जा रही है। दरअसल Shahrukh Khan की किसी फिल्म का पहले 24 घंटे में सबसे ज़्यादा बार यूट्यूब पर देखा गया टीजर या ट्रेलर फिल्म जीरो का है। फिल्म Pathaan के टीजर का Shahrukh Khan के प्रशंसकों को बेसब्री से इंतजार रहा है और तकरीबन उनके सभी प्रशंसकों ने टीजर देखा भी है। लेकिन इस बार गौर करने वाली बात यह है कि Shahrukh Khan ने अपनी किसी भी फिल्म के टीजर या ट्रेलर के व्यूज और लाइक्स की खरीद पर सख्त पाबंदी इन्हें बनाने वाली कंपनियों पर लगाई। शाहरुख की मंशा अब अपने असली प्रशंसकों की संख्या जानने की हो चली। दरअसल फिल्म Pathaan का टीजर 2 नवंबर को Shahrukh Khan के जन्मदिन के दिन सुबह करीब 11 बजे रिलीज किया गया। 3 नवंबर को इसी समय तक इसे यूट्यूब पर करीब करीब 90 लाख मतलब 19 मिलियन लोगों ने देख लिए। तेलुगु में से देखने वालों की संख्या करीब 9,60,000 रही। वहीं फिल्म के तमिल टीजर को देखने वालों की संख्या 4,65,000 रही। यानी तीनों भाषाओं के संस्करणों के टीजर को देखा जाए तो कुल मिलाकर करीब करीब 2 करोड़ से कुछ ज्यादा रहा। ये संख्या Shahrukh Khan की पिछली फिल्म जीरो के ट्रेलर को पहले 24 घंटे में देखने वालों की संख्या से आधी। सोर्सेज बताते हैं कि ये संख्या ऑर्गेनिक है, यानी इसमें व्यूज या लाइक्स बढ़ाने के लिए बॉट्स का एजेंसी ने कोई मदद नहीं लिया है। हाल के दिनों में कई सारी नई फिल्मों को टीजर या ट्रेलर के पहले 24 घंटे के व्यूज के रिकॉर्ड बनाने का एक चलन सब भारतीय सिनेमा में शुरू हुआ है। इसके बावजूद लगातार फ्लॉप होती फिल्मों को देखते हुए हिंदी सिनेमा के चंद फिल्मकारों को अपनी रणनीति बदलने और फिल्म का नकली प्रचार करने की बजाय फिल्म को बेहतर बनाने पर ध्यान देना गया है। यशराज फिल्म्स की इस साल रिलीज हुई फिल्म सम्राट पृथ्वीराज के ट्रेलर को पहले 24 घंटे में 4 करोड़ 38 लाख व्यूज तक पहुंचाने और इसे हिंदी सिनेमा का इस अवधि में सबसे ज्यादा बार देखा गया ट्रेलर बनाने में इससे जुड़ी एजेंसियों का पसीना निकल गया था। लेकिन फिल्म का पहले वीकेंड में फ्लॉप होना इसके उलट ही दिखाई दिया। यशराज फिल्म के सूत्र बताते हैं कि फिल्म Pathaan की मेकिंग में इसके निर्देशक siddharth Anand को पूरी आज़ादी दी गई और उनके नजरिए में किसी को दखल देने की अनुमति भी नहीं थी। फिल्म के ट्रेलर में जो ताजगी दिखी है वो भी इसी का नतीजा है। फिल्म कारोबार के विशेषज्ञ अतुल मोहन भी मानते हैं कि किसी ट्रेलर की लोकप्रियता फिल्म के अच्छे कारोबार की गारंटी नहीं हो सकती। वो कहते हैं कि फिल्म अपनी गुणवत्ता, अपनी कहानी और दर्शकों से अपने सीधे संवाद स्थापित कर पाने की शक्ति से चलती है।
पहले 24 घंटे में ट्रेलर देखने वालों की संख्या ये ज़रूर बताती है कि फिल्म को देखने की दर्शकों में कितनी उत्सुकता है। और अगर किसी फिल्म का ट्रेलर पहले 24 घंटे में 20-25 लाख लोगों ने देख लिया है तो उसकी ओपनिंग अच्छी होने की उम्मीद बन सकती है। फिल्म सम्राट पृथ्वीराज के अलावा बीते साल रिलीज हुई फिल्म 83 के ट्रेलर को भी पहले 24 घंटे में करीब करीब 4 करोड़ 33 लाख लोगों ने देखा था, लेकिन फिल्म फिर भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी। अतुल के मुताबिक फिल्मों के ट्रेलर देखने वालों की संख्या और वही फिल्म सिनेमाघरों में देखने वालों की संख्या में कोई सीधा संबंध नहीं है। ज़रूरी नहीं कि जो लोग फिल्म का ट्रेलर देख रहे हैं उन्हें वही लोग सिनेमाघरों में भी देखने की लालसा बना रखें। ट्रेलर एक तरह का लिटमस टेस्ट है और इसका नतीजा फिल्म के हक में और विपरीत दोनों तरह से आ सकता है। अगर हम 24 घंटे के 5 मोस्ट वॉच ट्रेलर की बात करें तो सबसे ऊपर के जी एफ चैप्टर 2 है, करीब 4 करोड़ 90 लाख, फिर पृथ्वीराज है 4 करोड़ उनचालीस लाख, उसके बाद 83 है, फिर सूर्यवंशी है और फिर 0 है। तो ऐसे में यहाँ पर Shahrukh Khan अब ऑर्गेनिक चीज़ों की तरफ बढ़ रहे हैं। सिर्फ खाना ही नहीं, अब लोग व्यूज़ भी ऑर्गेनिक चाह रहे हैं। ऑर्गेनिक व्यूज़ ऑब्वियस सी बात है यार, ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं। तो ऐसे में व्यूअर्स के साथ साथ फिल्म मेकर्स को भी पता होता है कि हमारी मूवी आखिरकार कहाँ खड़ी है। जब आप पेड व्यूज़ की बात करते हैं तो 5 करोड़ व्यू आ गए और इतने करोड़ व्यू आ गए, लेकिन सिनेमा घर खाली पड़े रहते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है अपनी बात में ही अलग से ही विरोधाभास दिखाई देने लगता है। इस बारे में आपका कहना मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल नहीं। जय हिंद, जय भारत।